सर्वेभ्यो नमो नमः। आज हम B.A.part द्वितीय वर्ष के प्रथम प्रश्न पत्र के अंतर्गत पंचम इकाई में वर्णित कृदंत pratyay का अध्ययन करेंगे। विगत कक्षाओं में हमने कृत्य pratyay प्रकरण का तथा पूर्व कृदंत प्रकरण के दो प्रत्ययों का अध्ययन कर लिया था। वे दो pratyay निम्न प्रकार थे: णवुल pratyay और तृच् pratyay। णवुल pratyay में से ल वर्ण की इत संज्ञा होकर वु शेष बचता है, जबकि तृच् pratyay में च की हलंत्यम से इत संज्ञा होकर त्रिशेष बचता है। णवुल pratyay से बनने वाले शब्द हैं कारक, हारक, चालक, वाहक, जबकि तृच् pratyay से बनने वाले शब्द है कर्ता, हर्ता, दाता, विधाता, ज्ञाता इत्यादि। इसी क्रम में हम आज दो प्रत्ययों का अध्ययन करेंगे। वह दोनों pratyay हैं क्त pratyay और क्तवतु pratyay। यह दोनों ही pratyay भूतकाल में आते हैं और इनकी एक संज्ञा है निष्ठा संज्ञा, अर्थात ततौतु pratyay की निष्ठा संज्ञा होती है। परीक्षा में प्रायः यह प्रश्न पूछा जाता है कि निष्ठा संज्ञक pratyay कौन-कौन से हैं, तो इसका जवाब यह है, उत्तर यह है कि निष्ठा संज्ञक दो pratyay हैं, त और तौतु pratyay। त और तौतु दोनों ही pratyay भूतकाल में काम में लिए जाते हैं। त तौ pratyay में से क की लशक व तदिते से इत संज्ञा होकर त शेष बचता है, जबकि क्तवतु में से क की लशक व तदिते से संज्ञा तथा अंतिम उ की उपदेश से अज अनुनासिक इत से इत संज्ञा होने से त्वत शेष बचता है। यहाँ पर त pratyay कर्तार्थ में प्रयोग में लिया जाता है, जबकि त pratyay भाव व कर्मार्थ में प्रयोग में लिया जाता है, जबकि क्तवतु pratyay कर्ता अर्थ में प्रयोग में लिया जाता है। तो यहाँ पर यह ध्यान देने योग्य बात है कि क्त और क्तवतु pratyay भूतकालिक अर्थ को में प्रयोग में लाए जाते हैं और यह pratyay क्तवतु pratyay कर्तार्थ में आता है, जबकि भाव व कर्मार्थ में क्त pratyay का प्रयोग में लिया जाता है। अब यहाँ पर हम इसकी रूप सिद्धि करेंगे। रूप सिद्धि करने से पहला प्रथम शब्द है स्नातम। तो यहाँ स्ना धातु से भूतकाल के अर्थ में कत कत सूत्र से त pratyay स्थिति बना, स्थिति बनी स्नाधन त। अब सर्वप्रथम क की लसक व तद्धित से इत संज्ञा व लोप तो शेष बचा स्नाधन त। अब यहाँ पर एक बात और ध्यान देने योग्य है कि भूतकालिक pratyay यदि भाव अर्थ में होते हैं तो वह नपुंसक लिंग में प्रयोग में लाए जाते हैं। तो यहाँ पे त pratyay नपुंसक लिंग में होगा तो सर्वप्रथम इसकी प्रातिपदिक संज्ञा करेंगे। तो कृत तदित समासाश्च सूत्र से इसकी प्रातिपदिक संज्ञा और सवजस अमोट से प्रथमा विभक्त एक वचन में सुप्रत्यय। स्थिति बनी स्नाधन त धन सु, मिलाएँगे तो स्नात धन सु, सु के उ की उपदेश से अज अनुनासिक इत से इत संज्ञा, स्थिति बनी स, तो स्नात धन स। अब यहाँ पर सामान्य नपुंसकम सूत्र द्वारा नपुंसक लिंग संज्ञा होगी और एक वचन में सु को अतो अम सूत्र द्वारा अम आदेश हो जाएगा। तो स्थिति बनेगी स्नात धन अम। अब अमी पूर्व सूत्र से दोनों को पूर्व रूप एकादेश होने पर स्नातम रूप बनेगा। यहाँ पर स्नातम का मतलब नया हुआ। अब अगर यदि स्नातम pratyay भाव अर्थ में या कर्म अर्थ में है तो कर्ता तृतीय विभक्ति में होगा। तो स्थिति बनेगी मया धन स्नातम, मेरे द्वारा नहाया हुआ। इसी प्रकार स्तुतः बनेगा त्वया स्तुति, तुम्हारे द्वारा स्तुति किया हुआ। यहाँ भी स्तु धातु से कत pratyay, वही क की लसक व तद्धित सूत्र से इत संज्ञा व लोप, स्नात फिर वही प्रातिपदिक संज्ञा, सु को अम आदेश और अमी पूर्व से पररूप एकादेश करने पर स्तुतम बनेगा। लेकिन यह विष्णु का पर्याय के रूप में प्रयोग में लिया गया है, विष्णु का विशेषण बना है, तो जैसा कर्म होगा वैसा ही क्रिया होगी, तो स्तुतः यह पुल्लिंग में प्रयोग में लाया जाएगा। अब इसी प्रकार कृतवान शब्द देखेंगे जो कत्वतु से बना हुआ है। तो यहाँ पर विश्वम कृतवान विष्णु, विष्णु ने विश्व को बनाया। तो सर्वप्रथम यहाँ बनाया भूतकाल में है, तो भूतकाल अर्थ में वर्तमान कृ धातु से डु क्रिय धातु का यह और डु की संज्ञा होने पर कृ शेष बचता है, तो कृ धातु से कर्ता अर्थ में कत्वतु pratyay, उ की और क की इत संज्ञा व लोप करने पर त्वत शेष बचता है।
अब स्थिति बनती कृधन त्वत। यहाँ कृदंत शब्द निष्पन्न हो गया। अब सुबंत की प्रक्रिया इसकी धीमन शब्द के जैसे चलती है। तो कृतवत के बाद में सबसे पहले कृत तदित समासास्य समा प्रातिपदिक संज्ञा, सु में अत्व संतस्य च आधातु सूत्र से उपदा दुर्ग और उगित अचाम सर्वनाम स्थाने अधातु से नुम का आगर आगम। नुम में भी म की इत संज्ञा व लोप और उ की भी उपदेश से अज अनुनासिक इत से इत संज्ञा व लोप, शेष बचेगा न। हलंगे याभ्यो दीर्घा लोप से संयोगांत तकार का भी लोप होकर कृतवान शब्द प्रयोग होता है। यहाँ कृदंत कृतानुसारी है, जैसा कर्ता होगा वैसा ही बना हुआ शब्द होगा। तो कर्ता विष्णु, बनाने वाला विष्णु। इस प्रकार एक वचन में कृतवान शब्द बनेगा। इसके रूप चलेंगे कृतवान, कृतवंतो, कृतवंतः। स्त्रीलिंग में कृतवती बनेगा, उसी प्रकार नपुंसक लिंग में कृतवंतम वो बनेगा। इस प्रकार यह दोनों ही pratyay भूत में प्रयोग में लाए जाते हैं तथा बना बनने वाला शब्द भूतकाल में ही प्रयोग में लाया जाएगा। अब इसी में अगला सूत्र है रदाभ्याम निष्ठा तो नह पूर्वस्य च the. अब अग्रिम सूत्र आता है रदाभ्याम निष्ठा तो नह पूर्वस्य च the, अर्थात रेफ का मतलब र या द, दकार से तात्पर्य द, रेफ या द से परे, र या द से परे, निष्ठा के, निष्ठा का मतलब pratyay के, pratyay कौन कौन से, कत और तवतु। तो pratyay के तकार को, pratyay में जो त विद्यमान है उसको त को नकार आदेश हो जाता है, pratyay के त को न आदेश हो जाता है। और निष्ठा से पूर्व धातु के, निष्ठा से पहले वाले जो धातु है जिसके साथ pratyay लगा हुआ है, दकार को भी नकार आदेश हो जाता है। तो धातु के दकार को भी नकार आदेश हो जाता है और pratyay के तकार को भी नकार आदेश हो जाता है। इसका उदाहरण है फ्री धातु से, फ्री धातु से सर्वप्रथम त pratyay, कत की वही त तव तु निष्ठा संज्ञा से पहले तो भूतकाल में कत pratyay, pratyay के क की लशक व तदित सूत्र से इत संज्ञा व तस्य लोप से लोप, स्थिति बनी फ्रीधन त। अब रिद इद धातु से धातु के इकार को, धातु के रिकार को इत्व और उरण रपर से रपर तथा हली जैसे रेपांत की उपदा को दीर्घ करके। तो यहाँ तीन सूत्र लगेंगे फ्री में। पहले तो रिद इत धातु से री को इत्व होगा, फिर उरण रपर से र को र होगा, री को र होगा, और हली च से दीर्घ होगा। तो स्थिति बनेगी शी, स पे बड़ी की मात्रा र धन त, शिर धन त। अब रधाभ्याम निष्ठा तो न पूर्व से च द, इस सूत्र से रेप के बाद में सिर में आधा र है तो रेप के बाद में त आ रहा है तो त को न आदेश होकर स्थिति बनेगी शीर्ण। अब रसाभ्याम नोण समान पद सूत्र से न को भी ण आदेश होकर शीर्ण बनेगा, जिसका अर्थ होता है शीर्ण, जीर्ण, शीर्ण, नष्ट किया हुआ, हिंसा किया हुआ या मारा हुआ। अब वही कृत तदि समासाफ से प्रातिपदिक संज्ञा और स्वजस आमोट सूत्र से विस्तृत विसर्ग करने पर स्थिति बनेगी शीर्ण है। इसी प्रकार निगीर्ण बनेगा। अब इसी में है अगला शब्द है छिन्न और भिन्न। भिन्न का मतलब तोड़ा गया और छिन्न का मतलब काटा गया। यह भी वही भिधिर विदारणे धातु से या छिदिर द्वैती करणे धातु से भिद व छिद धातु से त pratyay. त pratyay यहीं पे वह उसी से होगा तक तौतु निष्ठा से भूतकाल में त pratyay. वही pratyay के क आदि में विद्यमान क की लशक व तदित्य सूत्र से इत संज्ञा व तस्य लोप से लोप स्थिति बनती है भिदधन त छिदधन त। अब इट का आगम होना चाहिए था, लेकिन एकाच उपदेश अनुदाता से इट का निषेध हो जाता है। अब प्रकृत सूत्र से, प्रकृत सूत्र कौन सा, रदाभ्याम निष्ठा तो न पूर्व से च द से भिद धातु के दकार को भी न और pratyay के तकार को भी न होकर स्थिति बनेगी भिन्न और छिन्न। अब वही प्रातिपदिक संज्ञा कृत तदि समासाफ से स्वजस से प्रथमा विभक्ति एक वचन में सु का आगम, सु के भी ऋत्व विसर्ग करने पर बनेगा छिन्न भिन्न। इस प्रकार हम ये कह सकते हैं कि त और तवतु pratyay भूतकाल में काम में लाए जाते हैं तथा इनसे बने हुए शब्दों का प्रयोग भूतकाल में ही लिया जाता है। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।